बाहर होटेल्स में और गरों में खाना खाने के बाद आप जिन टीसू पेबर्स का हाथ और मूँ पोचने के लिए बड़े आसानी से यूज़ करते हो क्या आपको पता है वो कैसे बनता है अगर नहीं पता तो जान लो क्योंकि ये आपके भी होफुला कर रख देगा बनाया तो इसे पेड़ों से भी जा सकता है लेकिन फेक्टरियां इसे रद्धी और कचले से बनाना ज़्यादा प्रिफर करते हैं ताकि पेड़ों को कम से कम काटा जा सके सबसे पहले नद्धी पेबर्स को गला कर एक घोल तैयार किया जाता है जिससे टैंक में डालकर तेज आंच में खुलाया जाता है जिससे इसमें लगी सारी इंक छूट जाए और बिना इंक का एक साफ पल्प बाहर आ सके जिसके बाद इससे कई सारी भरी बरकम रोलर के बीच से निकाला जाता है जिससे इसके अंदर का जुमा पानी बाहर निकल जाता है और ये बिना इंग का सूखा मेटरियल बबनके बाहर निकलाता है फिर इसे anti-bacterial liquid से दोने के बाद hot air blower के बीच से निकालना पड़ता है जिससे ये pulp एक gold से direct एक सूखे paper में chain हो जाता है फिर इसे एक के उपर एक layer में लगा कर 8-10 इंच के coating काट दिया जाता है और packer के market में sell होने के लिए उतार दिया जाता है